नमस्कार, SHAKHA9NEWS में आपका स्वागत है। मैं खुशी नायक। कल हमने आपको एक वीडियो दिखाया था जिसमें एक महिला की सर कटी लाश जो थी वो बैग में मिली थी और उत्तन का ये वीडियो था। उत्तन बीच पर जो ये लाश थी वो बहकर आई थी, ब्रीफकेस में लाश थी, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और ये लाश किसकी थी इसकी कोई जानकारी नहीं मिली थी क्योंकि कहीं पर भी मिसिंग कंप्लेंट जो थी वो दर्ज नहीं कराई गई थी। लेकिन 24 घंटे के भीतर त्रिशूल और ओम के टैटो ने ही इसकी गुत्थी सुलझा दी है। महज 24 घंटे के अंदर टैटो ने एक महिला के कत्ल करने वाले आरोपी को हिरासत में ला दिया है। आपको बता दें, ये लव जिहाद का मामला नहीं था, लेकिन ये पति पत्नी के बीच का जो अनबन है उसके वजह से हुई हत्या थी। ऐसे में जो जानकारी सामने आई है वो ये है कि पति और पत्नी के बीच पिछले कुछ दिनों से रोज झगड़े हो रहे थे क्योंकि पति को अपने बीबी के चरित्र पर शक था। ऐसे में पति ने इस शक के चलते बीबी को एक दिन पहले दोपहर 4 बजे थप्पड़ मारा, उसका सर पटका और उसी समय उसकी गर्दन धड़ से अलग कर दिया। और उसके आगे जब वो विचार में आया कि अब क्या करे, तो उसने यह सोचा कि बीबी की लाश को जो है वो ब्रीफकेस में डालकर अगर वो पानी में बहा देता है तो कोई उसे पकड़ नहीं पाएगा और वो मुंबई से निकल जाएगा। आपको बता दें, जो आरोपी है उसका नाम मनोज सिंह है और उसके साथ उसके भाई का भी इस मर्डर में हाथ था क्योंकि उसने लाश को जो है वो ठिकाने लगाने में मदद की थी। उसका भाई जो है वो चारकोप इलाके में सिक्योरिटी गार्ड का काम करता है और दोनों ही मुंबई से फरार होकर Bihar जाने के लिए निकले थे तो दादर से उनको पकड़ लिया गया। ऐसे में ये गुत्थी जो थी वो एक तरीके से लव जिहाद की तरफ जा रही थी क्योंकि जो महिला थी उसका सर जो है वो नहीं मिला था, मिसिंग कंप्लेंट नहीं थी, लेकिन उसके हाथ पे जो निशान था वो निशान जो था वो ओम और त्रिशूल का था। तो इसीलिए कई जगह पर ये बातें हो रही थी कि शायद ये लव जिहाद हो, लेकिन ऐसे कुछ भी नहीं था। ये जो था वो उसके पति ने ही चरित्र को लेके जो है वो अपने बीबी का जो है वो कत्ल किया और 24 घंटे के अंदर 3 पुलिस स्टेशन ने मिलकर इस गुत्थी को सुलझाई। आपको बता दें, पुलिस का कहना है कि मुंबई में बहुत सारे लोग हैं जो टैटो निकालते हैं, तो टैटो के बल पर ढूंढना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। आपको भी पता होगा कि टैटो के बल पर किसी को ढूंढना मुंबई में बहुत ज़्यादा मुश्किल, लेकिन पुलिस ने इसी टैटो, इसी ओम और त्रिशूल के टैटो के बल पर इस महिला के घर का एड्रेस निकाला। उसके बाद वहाँ पहुँचे और उनको पता चला कि जो ये दोनों हैं वो वहाँ से निकल चुके हैं और दादर गए हैं। तो दादर में जाकर उन्होंने उसको हिरासत में लिया, वरना वो Bihar निकल जाते और फिर Bihar से उनको पकड़ना पड़ता।
आपको बता दें कि मृतिका का जो नाम है वो अंजलि सिंह है और वो महज तेईस वर्षीय की थी। आइए देखते हैं इस पूरे मामले में डीसीपी का क्या कहना है।
उत्तन पुलिस स्टेशन के जुरिडिक्शन में सुबह आठ बजे एक मछुआरे ने इन्फॉर्मेशन दिया कि एक लावारिस बैग मिला है। मौके पे हमारी उत्तन पुलिस स्टेशन की टीम जाके उन्होंने ये बैग ओपन किया तो वहाँ पे उनको एक बॉडी पार्ट्स मिले थे, जिसमें कि पंचनामा करके हमने वो इन्वेस्टिगेशन किया तो एक फीमेल बॉडी निष्पन्न हुई थी जिसमें हेडलेस बॉडी मिली थी वो। उत्तन पुलिस स्टेशन के पुलिस स्टेशन में sixty five oblique twenty three section तीन सौ दो और दो सौ एक अन्वय अनुसार गुना दाखिल किया था। इसमें हमने जो जगह पे एविडेंसेस मिले थे बैग था, पॉलीथीन बैग था, जो विक्टिम लेडी थी, डिसीज्ड फीमेल थी, उसके हाथ पे टैटू था। ये सब जो एविडेंसेस मिले थे, क्यू मिले थे, उसके बेसिस पे हमने जोन वन के Bhayandar police station, Uttan police station और काशीमीरा पुलिस स्टेशन, इनके अलग अलग टीमें बनवाई थी। इसमें एसीपी दीपाली खन्ना और ये करांडे, एपीआई गांगुर्डे और पीएसआई लांडे, इनके नेतृत्व में ये टीमों ने बहुत अच्छा काम किया। इसमें टैटू निकालने वाले जो कि जिसमें जितने भी शॉप्स है वहाँ पे इंक्वायरी किया तो एक क्लू मिला था कि ऐसा ऐसा टैटू एक बंदे ने निकाला है। उसके बेसिस में मैंने टेक्निकल एनालिसिस और सीसीटीवी फुटेज इसका सब एनालिसिस करके जो मेन एक्यूज्ड है, जो कि मिंटू सिंह करके है, वो Bihar का है, सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट का। वो एब्सकॉन्ड होने की तैयारी में था। Dadar police station, Dadar railway station से उसको हमने कैच किया। उसके बाद हमने इन्वेस्टिगेशन में और आगे इन्वेस्टिगेशन किया तो पता चला कि इसने कैरेक्टर का वो जो डाउट था उसके जो बीवी थी अंजलि सिंह, वो हमेशा उनके कैरेक्टर की वजह से वो झगड़ा होता था। और दिनांक 24 मई को उसने चार बजे ही उसका कत्ल किया था और बॉडी पार्ट्स अलग करके एक बैग में भर के भाई को बुला के उसको एक चैनल है वहाँ पे फेंक दिया था। एग्जैक्ट लोकेशन अभी पता नहीं है, आगे इन्वेस्टिगेशन में वो रिवील हो जाएगा। तो इसने ये बॉडी डिस्पोज ऑफ किया था। कल ये बॉडी उत्तन पुलिस स्टेशन के जुरिडिक्शन में मिला था। आगे की छानबीन चालू है, जहाँ पे हेड का अभी तक हमें कुछ पता नहीं है, कौन सा वेपन यूज़ किया है, कहाँ पे फेंक दिया है, ये अभी आगे के इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो जाएगा।